हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं E C S T ten Barcelona में होने वाले आज के फाइनल, मतलब आज के आखिरी मुकाबले की। कैटलाना क्रिकेट क्लब और कैटलाना टाइगर्स के बीच में मुकाबला होने वाला है। दोनों टीम्स अगर आप देखो एक एक मुकाबला आज के दिन का खेल चुकी हैं और कैटलाना क्रिकेट क्लब की अगर आप बात करो तो अपना मुकाबला जीत कर आ रहे हैं, कैटलाना टाइगर्स अपना मुकाबला हार कर आ रहे हैं। ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कैटलाना टाइगर्स की नहीं रही है, ये देख के चलना। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। अभी तक क्या करा है टूर्नामेंट में वो मैं अभी आपको बता दूंगा। जो अभी पिछला पिछला जो मुकाबला हुआ है वो मैं आपको बता दूंगा कि भैया कौन कौन से प्लेयर्स ने क्या क्या स्कोर करा है, किसने विकेट चटकाई है, किसने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं, तो वो सारी की सारी डिटेल मैं आपको बता दूंगा। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको जो है telegram में जुड़ना है। तो अभी जो हम यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं, कोई भी चांस नहीं है रेन के। टेम्परेचर जो है हमारे पास 25 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे pitch report तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है। अगर आप देखोगे जो CTT का आज के दिन का पहला मुकाबला हुआ था वहाँ पर वैसे इन्होंने 10 विकेट्स खो दी थी, पर स्टिल इन्होंने 98 रन मार दिए थे। तो वो देख के चलो कि भैया करीब करीब 10 की एक नौ, दस की रन रेट के साथ इन्होंने रन मारे। तो बैटिंग भी बहुत बढ़िया तरीके से हो रही है। अगर आपके बॉलर्स बहुत बढ़िया हैं तो आपके बॉलर्स भी बढ़िया परफॉर्म करके आपको दे देंगे। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 120 रन है। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग अगर आप देखो तीन बार जो चेस करते हुए टीम जीती है, दो बार यहाँ पर हारी है। CTT के जो अभी तक वैसे चार मुकाबले हुए हैं, तीन यहाँ पर लिखे हुए हैं, चौथा मुकाबला आज का दिन का ही हुआ था इनका, तो वो यहाँ पर लिखा नहीं है। वो ये हार कर आ रहे हैं, मतलब लगातार दो मुकाबले हारे हैं और दो ये जीते थे। यहाँ पर इनका बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल ही बदल गया है। अब अगर आप देखो पहले अजीज़ आ रहा था, देखो यहाँ पर ना अजीज़ पहले ओपन ही कर रहा था, फिर इसे तीसरे नंबर पर भेज दिया गया, अब दोबारा इसे ओपन करवा दिया गया था पिछले मुकाबले में। फिर उसके बाद डी सिंह कौर को ओपन करवाया गया। यही दोनों प्लेयर्स थे जो स्टार्टिंग में ओपन कर रहे थे। अजीज़ ने 18 रन मारे और यहाँ पर अगर आप देखो देवेंद्र सिंह ने ज़ीरो रन मारे। उसके बाद आपके पास आई नज़ीर आए, आई नज़ीर ने जो है यहाँ पर सात रन मारे। उसके बाद मोहसिन अली आए आपके पास, भैया मोहसिन अली ने जो है यहाँ पर ज़ीरो रन मारे। फिर उसके बाद एम कसीफ आपके पास आए, एम कसीफ ने भी ज़्यादा बढ़िया तो परफॉर्म करा नहीं। एम कसीफ की अगर मैं बात करूँ 20 रन एम कसीफ ने मारे, ये रहा एम कसीफ 20 रन इसने मारे। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास रज़ाक अली आया, रज़ाक अली ने 24 रन मारे। उसके बाद नीचे वाले प्लेयर्स ने तो और कुछ भी नहीं करा, मतलब किसी ने भी 10 रन से ज़्यादा तो बनाए ही नहीं। यहाँ पर गुलाम ने है जिसने 9 बनाए, उसके अलावा किसी ने भी यहाँ पर मतलब तीन रन भी पार नहीं करे। तो वो देख के चलो गुलाम कौन सा वाला भैया, ये वाला गुलाम, गुलाम दस्तगीर ने 9 रन मारे हैं पिछले मुकाबले में, तो वो देख के चलना है। यहाँ पर अगर मैं बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करूँ तो दो ओवर करवाए थे अजीज़ ने, एक विकेट चटकाई, ओपन करके दे रहा है, प्लस आपको 18 रन मार के दिए, प्लस एक विकेट चटकाई। उसके बाद एस आमिर आपके पास है, एस आमिर ने भी एक विकेट चटकाई, एक ओवर करवाया और एक विकेट चटकाई। एम कसीफ ने यहाँ पर अगर आप देखोगे 20 रन मारे थे और एक ओवर भी करवाया, वहाँ पे 16 रन दिए, इकोनॉमी बहुत ज़्यादा रही। और यहाँ पर रज़ाक अली ने भी एक ओवर करवाया और 21 रन दिए थे। तो ये चार बॉलर्स जिनने पिछले मुकाबले में बॉलिंग करवाई, अभी तक वैसे बॉलिंग देखोगे तो भैया ये रही बॉलिंग अभी तक जो इनने करी है, जो भी इनका रहा है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। अब अगर मैं दूसरी टीम की बात करूँ, मतलब Catalunya CC की बात करूँ, तो बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है। एक ही मुकाबला हारे हैं और अभी भी जो दिन का इनका पहला मुकाबला हुआ उसमें 130 रन मारे और बहुत बढ़िया परफॉर्म करके गए। यसीर अली ने 87 रन मारे, फिर उसके बाद मोहम्मद सफदार आए, मोहम्मद सफदार खान ने यहाँ पर 12 रन मारे। मेन बात ये थी कि भैया इबरार हुसैन कर रहा था चौथे नंबर पर बैटिंग, पर पिछले मुकाबले में भैया सातवें नंबर पर आया ये प्लेयर। तो वही बैटिंग ऑर्डर कभी भी ऊपर कभी भी नीचे कर देते हैं भाई ये, मतलब कुछ इनका वो नहीं है कि फिक्स बैटिंग ऑर्डर नहीं है। नवीद की अगर मैं बात करूं 12 रन मतलब ओपन दोनों ने ही करा, फिर उसके बाद मतलब ओपन करा वाई अली के साथ एम सफदार ने, फिर उसके बाद आया नवीद तीसरे नंबर पर, फिर उसके बाद अगर आप देखो फारूक सोहेल आया, फिर उसके बाद एम अली बाजवा आया। एम अली बाजवा पिछले मुकाबले में अपना पहला मुकाबला खेल रहा था, 11 रन उसने मारे। फिर उसके बाद इबरार आया भैया बहुत ही नीचे, तो वो देख के चलो दो ही बॉल्स इबरार को खेलने को मिली, उसमें उसने एक रन मार दिया बस। अब यहाँ पर बॉलिंग डिपार्टमेंट अगर आप देखोगे तो बॉलिंग डिपार्टमेंट इनका ठीक ठाक रहा है। आर अदिल खेला था पिछला मुकाबला, आर अदिल ने यहाँ पर दो विकेट चटका ली। उसके बाद वाई अली ने यहाँ पर दो विकेट चटकाई। वाई अली पिछले मुकाबले में स्टार परफॉर्मर रहा था, कैप्टन भी बना रखा था हमने। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास फारूक सोहेल जिसने एक विकेट चटकाई, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, क्योंकि ये है कि भैया तीसरे नंबर पर ही आया, चाहे कुछ भी हो गया बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे हुआ, तीसरे चौथे पर ही आया। इबरार की तरह नहीं हुआ कि भैया छठे सातवें पर भेज दिया गया। इबरार वैसे अगर आप ओपन करवाते हो, इबरार से one of the best player अपनी टीम का बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे सकता है। नीचे अगर आप बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो ये सारी की सारी बॉलिंग डिपार्टमेंट पिछले मुकाबले की आपको बता ही चुका हूँ, पिछले मुकाबले में किस किस प्लेयर ने बढ़िया बॉलिंग करी थी, मतलब विकेट किसने चटकाई वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। टीम की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर। एफ सोहेल और एन असलम दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं, दोनों प्लेयर्स आपकी टीम में हो सकते हैं। एम सफदार खान की अगर मैं बात करूं, ग्रैंड लीग चॉइस अगर सीटीएल का कोई भी प्लेयर नहीं चलता है, जैसे फारूक नहीं चलता है या नहीं तो भैया एन असलम नहीं चलता, तो एम सफदार आपको चलता हुआ दिख जाएगा। और एम सफदार अगर आप देखो तो भैया पिछले मुकाबले में ओपन करता हुआ दिखा है, तो वो भी देख के चलना। अब यहाँ पर वाई अली आपके पास है, डी सिंह कौर जो एक कंसिस्टेंट प्लेयर आपके पास, और एम अली आपके पास है। M Ali is a good pick. अगर हो सकता है तो भैया एम अली की जगह एम सफदार लेकर चले जाओ, पर वो यहाँ पर नहीं हो सकता, वो My Team11 पर हो सकता, तो उसकी टीम भी मैं आपको telegram पे प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ पर इबरार हुसैन आपके पास है, सामिर आपके पास है। सामिर को कर सकते हो ड्रॉप, कोई दिक्कत नहीं है। सामिर वैसे बॉलिंग ही करवा रहा है, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर नहीं रहा है। एम अली बाजवा की अगर मैं बात करूँ तो अगर इस प्लेयर को ट्राई करना चाहते हो तो इसे भी ट्राई कर सकते हो, आपको बैटिंग तो करके दे ही रहा है। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूं, जी सरवार, आतिफ मोहम्मद, देखो एस नाजिर और एन अली की सिलेक्शन ज़्यादा है, ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है अगर ट्राई करना चाहते हो। पर मैं आर आदिल के साथ गया हूँ जिसने पिछले मुकाबले में दो विकेट चटकाई और एस खावर अगर आप ड्रॉप करना चाहते हो एस खावर को ड्रॉप कर सकते हो और यहाँ पर एस नज़ीर ले सकते हो। तो ये एक ऑप्शन आपके पास है। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। सिक्स ग्रैंड लीग्स की टीम जो मैंने आपको अभी आपने उस पर देखा होगा थंबनेल पे, तो आप देखोगे भैया दो ही टीम्स हैं तो छः तो है ही नहीं। छः ग्रैंड लीग की टीम आपको कहाँ मिलेंगी? वो मिलेगी भाई आपको telegram पे। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आप देखो Y Ali as a captain, vice captain जो है एफ सोहेल आपके पास है, असलम एम अली, फिर उसके बाद डी सिंह कौर, आई हुसैन, फिर उसके बाद आमिर आर अदिल। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो भैया आपके पास एम खावर हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर ए मोहम्मद और जी सरवार। पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल ग्रैंड लीग फेवरेबल है, स्मॉल स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिफरेंशियल पिक के साथ ग्रैंड लीग पिक्स भी आपको हम प्रोवाइड करवाऊंगा वहाँ पर, प्लस साथ में छः ग्रैंड लीग की टीम आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवा दूंगा। छः पाँच मतलब जितनी भी मैं बना पाऊंगा वो सारी की सारी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। वैसे छः बना ही दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपको देखनी पड़ेगी, वो मैं टिक लगा के दे दूंगा। पिछले मुकाबले में टिक नहीं लगाया था कि भैया किस किस को कैप्टन कर सकते हो, पर यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा ग्रैंड लीग में किस किस को कैप्टन कर सकते हो, किस किस को नहीं। यहाँ पर एफ सोहेल आपके पास है, वाई अली है, फिर उसके बाद एम अली, फिर उसके बाद कैप्टनसी और डी सिंह को दे रखी है, I Hussain, S Aamir, U Aftab, R Adil, फिर उसके बाद एस खावर, ए मोहम्मद और आर अली। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल है। ग्रैंड लीग में आपको बढ़िया परफॉर्म करके दे देगी। स्मॉल लीग में आपको ऊपर वाली टीम पर वो स्मॉल ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, सिक्स ग्रैंड लीग्स की टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।